Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ TP-Link company की ओर से आने वाले TP-Link के तीन मोस्ट पॉपुलर Wi-Fi Extender. सबसे पहला वाला देखने को मिलता है N300, बाद में AC750 Mbps वाला और ये वाला भी N300। तो ये दोनों 300 Mbps maximum speed है, सिंगल बैंडविड्थ देखने को मिल जाएगा, 2.4 GHz, 5 GHz dual bandwidth देखने को मिलता है। इन तीनों का डिटेल में मैं कंपेरिजन करने वाला हूँ। Speed test हो गया और इथरनेट केबल के थ्रू कितनी स्पीड देखने को मिलती है और एग्जिस्टिंग वाईफाई के अंदर कितनी स्पीड आ रही है और इनके थ्रू एक्सटेंड होती भी है भी कि नहीं, ये यूजफुल है भी कि नहीं, वो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। तो आप भी सोचो कोई अच्छा सा वाईफाई राउटर परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड थाउजेंड रुपीज से लेकर फोर्टीन हंड्रेड रुपीज के बीच में। तो ये वाला मैंने परचेस किया था वन थाउजेंड नाइनटी नाइन का। अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कोई थर्टीन हंड्रेड फोर्टीन हंड्रेड का सेल करा, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वही ये वाला मैंने परचेस किया था AC seven fifty seven fifty Mbps वाला डबल बैंड का फोर्टीन हंड्रेड नाइनटी नाइन का, इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वही मैंने थ्री हंड्रेड एमबीपीएस वाला एन थ्री हंड्रेड वाला परचेस किया था नाइन नाइनटी नाइन का, इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, जो Best Seller रहेगा उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो सबसे पहले इन्हें हमें सेटअप करना पड़ता है और ये कोई भी एग्जिस्टिंग वाईफाई के साथ में कनेक्ट हो जाएगा, डी लिंक का हो गया या फिर दूसरे कंपनी का भी हो गया, सभी के साथ में ये उसका रेंज एक्सटेंड कर देंगे। तो कनेक्ट करने के लिए आपको TP-Link का ऑफिशियल एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, the ether. तो the ether को डाउनलोड करके मैं एक का प्रोसेस बताया था, वो बाकी सबका ऑलमोस्ट पूरा का पूरा सेम है। प्लस के आइकन पे प्रेस करना है। इसके बाद में इधर डिफरेंट डिफरेंट TP-Link के जो भी रहते सारे प्रोडक्ट शो हो जाएंगे। रेंज एक्सटेंडर को मैं यूज कर रहा हूँ जो कि Wi-Fi Extender है, ये रेंज एक्सटेंडर, ये Repeater, जो नाम लो वो नाम ले सकते हो। Power LED is solid on, जो पावर की एलईडी ये हमारी सॉलिड ऑन है, मतलब ब्लिंक नहीं कर रही है। तो इधर मैं कंफर्म कर देता हूँ, पावर एलईडी सॉलिड ऑन हो चुकी है। अब ये सर्च करना स्टार्ट कर देगा। कनेक्ट टू डिवाइस जो कि इसने सक्सेसफुली सर्च कर लिया है। प्रोसेस होने के बाद में आपको पासवर्ड सेट करने के लिए बोला जाएगा और जो कि इसका नाम रहेगा वो इधर शो हो जाएगा T L W A eight five five R E. Password set करने के बाद में क्रिएट के बटन पर प्रेस करना है और उसके बाद में पूछा जाएगा कि आपका जो एग्जिस्टिंग वाईफाई है इसके अंदर किसके अंदर कनेक्ट करना, तो आपका कौन सा वाला। तो इधर मेरे घर के आसपास में बहुत सारे वाईफाई, मेरा वाला जो आई ओ टी वन टू करके है एग्जिस्टिंग वाला वो वाला, और इस एप्लीकेशन को मैंने ऑलरेडी यूज़ किया गया है, तो ऑटोमेटिकली इसने जो मेरा एग्जिस्टिंग पासवर्ड है उसने डिटेक्ट कर लिया। इसके बाद मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। आपको पासवर्ड फिल करना पड़ेगा जो कि डिटेक्ट नहीं करेगा फर्स्ट टाइम कनेक्ट करोगे तो। और इसके बाद में आपको नेक्स्ट पे प्रेस कर देना। इसके अंदर 2.4 गीगाहर्ट्ज देखने को मिलता है और मेरा जो एग्जिस्टिंग वाईफाई है वो भी 2.4 गीगाहर्ट्ज का ही है। तो अभी मैं नेक्स्ट पे प्रेस करता हूँ। इधर आप देख सकते हो जो वाईफाई का इसका नाम रहेगा I O T one two E X T. आगे ई एक्स टी का मतलब होता है एक्सटेंडर। उसका पासवर्ड जो कि इधर शो हो रहा है, इधर आपको एडिट पे क्लिक करके इसका नाम भी चेंज कर सकते हो, जो नाम रखना चाहते हो वो रख सकते हो। उसके बाद में आपको अप्लाइंग your setting में प्रेस करोगे तो आपको जो कि ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा विद इन सेकंड में। हंड्रेड परसेंट होने के बाद में कंफर्म लोकेशन का ऑप्शन आएगा, तो हाँ कंफर्म कर लिया, लोकेशन is good. इसके बाद में आपका जो वाईफाई का नाम और पासवर्ड शो होगा ये वाले का, जो आप देख सकते हो I O T one two X T करके शो हो रहा है, all set, congratulation, connect to network. तो ये वाले से आपको कनेक्ट करने के लिए बोल रहा है, तो हाँ मुझे ये वाले से कनेक्ट करना, तो इसमें मैं टैप करता हूँ। विद इन सेकंड में जिस तरह वाईफाई से कनेक्ट होता है उस तरह हमारा कनेक्ट हो जाएगा। सो अब आपको अंदाजा हो गया कुछ इस टाइप से आपको कनेक्शन करना है। तो मैं एक एक करके ही कनेक्ट करके शो करता हूँ, क्योंकि जो कि सभी का नाम में कंफ्यूजन हो जाएगा, सभी को कनेक्ट करूंगा। तो इसके लिए मैंने अभी जो कि ये वाला पावर ऑन हो चुका है। इधर जो कि दो लाइट इंडिकेट करेगी जब भी ये पावर ऑन आएगा, एक सिग्नल का एक पावर ऑन का, डब्ल्यूपीएस का ऊपर बटन दिया गया। ओवरऑल तीनों की मटेरियल प्लास्टिक मटेरियल दी गई। इधर आपको कुछ मैश टाइप डिजाइन, इथरनेट का पोर्ट दिया गया, उधर रीसेट का बटन, इधर आपको इथरनेट का पोर्ट, इधर रीसेट का बटन। ऑलमोस्ट दोनों की डिजाइन पूरी की पूरी सेम है। इधर आपको टेक्सचर देखने को मिलता है, इधर लाइट इंडिकेटर दिया गया, इधर डब्ल्यूपीएस का बटन दिया गया। इसके अंदर इधर आपको लाइट इंडिकेटर देखने को मिलेगा, इधर डब्ल्यूपीएस का बटन, इधर इथरनेट का पोर्ट, इधर रीसेट का, बैक साइड में कुछ स्टेप का ओवरऑल डिजाइन है। इसके एंटीना आप ऊपर नीचे कर सकते हो, इनके अंदर कोई भी एंटीना नहीं दिया गया, पर आपको रेंज ऑलमोस्ट पूरी की पूरी सेम देखने को मिलती है। तो इसका जो नाम मैंने नाम रखा हुआ है इस पर मैं टैप करता हूँ, आप देख सकते हो I O T one two E X T antenna करके। तो सबसे पहले मेरा जो एग्जिस्टिंग वाईफाई है इसके साथ में मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। सो ये जो मेरा एग्जिस्टिंग वाईफाई इसके साथ में मेरा सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। इसके अंदर मैं इंटरनेट स्पीड शो कर देता हूँ। इसके बाद में हम देख लेते हैं कि एक्सटेंडर के साथ में कितना स्पीड देखने को मिलेगा। तो इधर मैं आता हूँ प्राइवेट टैब के अंदर। सो speed test dot net website से हम चेक करेंगे स्पीड। मेरा जो एग्जिस्टिंग वाईफाई वो N three hundred M B P S वाला, कोई भी डुअल बैंड का नहीं है, सिंगल बैंड का है। इसके अंदर टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ की टेक्नोलॉजी यूज की गई है, जैसे कि मैं आपको शो कर देता हूँ इथर एप्लीकेशन के अंदर। इधर आप देख सकते हो डुअल एंटीना वाला T L W R eight four one N, तो ये मॉडल नंबर इसका। तो ये वाला मेरा एग्जिस्टिंग वाईफाई जो कि हॉल में लगा हुआ है, मैं जो ये टेस्ट कर रहा हूँ वो बेडरूम के अंदर टेस्ट कर रहा हूँ। मेरा वाईफाई कनेक्ट है जो कि एग्जिस्टिंग वाईफाई के थ्रू। अब मैं गो पे टैप करता हूँ, जैसे कि स्पीड हमें पता चल जाएगा। सो आप देख सकते हो एग्जिस्टिंग वाईफाई के थ्रू मुझे स्पीड देखने को मिली सेवनटीन एम बी पी एस की। इसके बाद में हम कनेक्ट करके एक्सटेंडर को। सो मैं क्या करता हूँ, फिर से आता हूँ मेरे वाईफाई के अंदर। अब मेरा I O T one two E X T antenna वाला वाईफाई जो कि ये है, इसे मैं कनेक्ट कर लेता हूँ और इसकी स्पीड टेस्ट कर लेते हैं। नया टैब ओपन कर लेता हूँ, सेम वेबसाइट को हम यूज़ करेंगे। अब गो पे प्रेस कर देता हूँ। एक्सटेंडर के थ्रू मुझे स्पीड देखने को मिली अराउंड ट्वेंटी एम बी पी एस की। और इधर मैं आपको स्लाइड करके दिखा देता हूँ I O T X T antenna वाला जो वाईफाई जो कि एक्सटेंडर वाला है इसके थ्रू कनेक्ट है, तो ट्वेंटी टू ट्वेंटी एम बी पी एस के करीब मुझे स्पीड देखने को मिल रही है। सो अब आपको पता चल गया रहेगा इसका वाईफाई की स्पीड जो कि टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का। अब हम सेम ये टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का कनेक्ट करते हैं, इसे रिमूव करते हैं और देख लेते हैं कितना स्पीड देखने को मिलता है। सो आप देख सकते हो हमारा ये पावर ऑन हो चुका है सक्सेसफुली। और इधर I O T one two E X T no antenna करके इसका नाम है, ये वाले से मैं कनेक्ट कर लेता हूँ इस वाले एक्सटेंडर का, और मैं आपको इसका नाम इथर एप्लीकेशन के अंदर भी शो कर देता हूँ। तो I O T one two E X T no antenna इसका नाम है। वापिस आता हूँ मैं होम पे, क्रोम ओपन करता हूँ। इधर हम नया टैब को यूज करेंगे, फिर से सर्च करता हूँ net speed, first website same website को यूज करेंगे। ऊपर से मैं वाईफाई शो कर देता हूँ I O T X T no antenna जो कि इसका नाम है, इसमें हम कनेक्ट कर रहे हैं और Speed test कर रहे हैं। सो देख सकते हो I O T one two X T no antenna से कनेक्ट है। स्पीड की बात करें twenty one point forty M B P S की मिल रही है जो कि टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ है। अब हम कनेक्ट करते हैं टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ और फाइव गीगाहर्ट्ज़ दोनों वाईफाई को, जो कि इसके अंदर डुअल बैंड है। ये टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ और फाइव गीगाहर्ट्ज़ का मतलब क्या है, फाइव गीगाहर्ट्ज़ आपको स्पीड ज्यादा देगा पर एरिया कम कवर करेगा, वही टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ स्पीड कम देगा as compare to five gigahertz से, पर एरिया ज्यादा स्प्रेड करेगा। एक ही बेडरूम में आप यूज कर रहे हो सारी चीजें, मोबाइल वगैरह कंप्यूटर वगैरह, तो आप फाइव गीगाहर्ट्ज़ से कनेक्ट कर सकते हो, और जो कि कोई भी बंदा दूसरे बेडरूम में या फिर हॉल में इनको टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का पासवर्ड दे सकते हो। अब आपको कंफ्यूजन लगता रहेगा, ये मैं कनेक्ट करके बताता हूँ।
इधर आ जाता हूँ मैं इथर एप्लीकेशन के अंदर और अभी जो कि मैंने इसे डिस्कनेक्ट कर लिया है तो ये ऑटोमेटिकली विद इन सेकंड में जो कि डिस्कनेक्ट हो जाएगा, देख सकते हो अनेबल टू कनेक्ट, तो इसे हम कर देते हैं कैंसिल। और मेन मेरा जो वाईफाई लगा हुआ वो इधर विजिबल है। फाइव गीगाहर्ट्ज जो कि AC seven fifty Mbps वाला इथर एप्लीकेशन के अंदर शो हो गया, RE200 करके नाम है। अब इसके अंदर जो दो वाईफाई क्रिएट हुए, डुअल बैंड का मतलब होता है दो वाईफाई इसके अंदर क्रिएट हो जाते हैं एक ही वाईफाई के अंदर वन पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज का और फाइव गीगाहर्ट्ज का। एक का नाम है I O T one two E X T two point four gigahertz, एक का नाम है I O T one two five G E X T जो कि ई एक्स टी का मतलब है एक्सटेंडर फाइव गीगाहर्ट्ज। अब मैं आता हूँ होम पे, ऊपर से स्वाइप करता हूँ, इधर आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली मेरे 2.4 गीगाहर्ट्ज में जो कि इसके अंदर कनेक्ट हो चुका है। इसका Speed test कर लेते हैं, बाद में फाइव गीगाहर्ट्ज वाला कनेक्ट करके टेस्ट कर लेंगे। सेम क्रोम के अंदर आएंगे, नया टैब ओपन करेंगे, नेट स्पीड सर्च करेंगे, सेम वेबसाइट को यूज करेंगे। अब गो पे मैं टैप करता हूँ, सो ये 2.4 गीगाहर्ट्ज से जो कि हमारा स्पीड फैच करके दे रहा है 19.67 Mbps। तो आप देख सकते हो I O T two E X T करके जो कि इसके अंदर 2.4 गीगाहर्ट्ज से कनेक्ट था। अब मैं फिर से आता हूँ मेरे वाईफाई के अंदर, अब 5 गीगाहर्ट्ज से कनेक्ट कर लेते हैं। सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। क्रोम के अंदर आएंगे, नया टैब ओपन करेंगे, नेट स्पीड सर्च करेंगे। अब ये 5 गीगाहर्ट्ज से स्पीड बताएगा। सो आप देख सकते हो 5 गीगाहर्ट्ज के थ्रू आपको काफ़ी अच्छी खासी स्पीड देखने को मिल रही है, थर्टी Mbps तक देखने को मिल रही है। तो 25 Mbps 5 गीगाहर्ट्ज के थ्रू स्पीड देखने को मिली है। और ये थोड़े से चिप पे भी डिपेंड करता है कि कौन सा चिप है आपका सेम, जो कि ये इन्फिनिक्स का मोबाइल है, वन प्लस का हो गया या फिर एप्पल का हो गया, अब इसके अंदर और भी ज़्यादा स्पीड देखने को मिलेगी। अब काफी लोग को लगता है कि टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज से जो कि इतनी स्पीड ऑलमोस्ट सेम ही देखने को मिल रही है, पर इसके अंदर इथरनेट के थ्रू मैं केबल कनेक्ट करके दिखाऊंगा मैक्सिमम स्पीड ये कितना खींच रहा है और कितना रियल में आपको स्पीड इसके अंदर आ रही हुई है ट्रांसमिट आगे, जो कि कैप्चर कितना करता है मोबाइल वो भी डिपेंड करता है उसके अंदर कौन सी चिप लगी हुई है, अच्छी वाली लगी रहती है, अच्छा क्वालिटी करता है तो वो जो कि और भी ज्यादा स्पीड रहेगा। तो ये अराउंड जो कि फाइव गीगाहर्ट्ज वाला थर्टी फाइव से फोर्टी एमबीपीएस का जो कि आपको दे देगा आराम से। अब ये मैं आपको आगे हम टेस्ट कर लेते हैं इसको इथरनेट केबल के थ्रू। इसके पहले मैं आपको कंपैरिजन शो कर देता हूँ जो कि हमने पांचों कंपैरिजन किया। सबसे पहले मैंने मेरा एग्जिस्टिंग वाईफाई को कनेक्ट किया था, सत्रह एमबीपीएस का मिला। इसके बाद में ट्वेंटी थ्री एमबीपीएस जो कि इसके थ्रू मिला। इसके बाद में ट्वेंटी वन एमबीपीएस इसके थ्रू मिला। इसके बाद में फिर नाइनटीन एमबीपीएस जो कि इसके थ्रू मिला। ये तीनों आपको टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज और एग्जिस्टिंग वाईफाई वो भी two point four gigahertz. Five gigahertz के अंदर मुझे पच्चीस एमबीपीएस का स्पीड देखने को मिला। अब नेक्स्ट आ जाता है हमारा इथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट करके देख लेते हैं कितना स्पीड देखने को मिलेगा। सो मैंने कंप्यूटर मेरा ऑन करके रखा हुआ है, तो इसके अंदर मेरा जो कि वाईफाई का चिप भी है और इथरनेट केबल के थ्रू भी मैं इंटरनेट यूज करता हूँ। तो मोस्ट ऑफ द टाइम मैं मेरे इथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट करके एक्सटेंडर में यूज करता हूँ। वो यूज क्यों करता हूँ, क्योंकि वाईफाई चिप के थ्रू जो कि स्लो इंटरनेट जो कि कैप्चर करता है as compare to ethernet cable के थ्रू मुझे काफी अच्छी खासी स्पीड देखने को मिलती है। तो मैं इथरनेट केबल का भी टेस्ट करके आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ। तो इधर मेरा अभी कोई भी इंटरनेट कनेक्ट नहीं है। इधर आप देख सकते हो अर्थ का मार्क बना हुआ है, अर्थ का मतलब होता है कोई भी इंटरनेट कनेक्ट नहीं है। सो हम सबसे पहले अनेबल कर लेते हैं एक एक चीज को। तो हम आ जाते हैं चेंज अडेप्टर ऑप्शन। तो इधर मैंने इंटरनेट है इसे अनेबल करके रखा, तो इसे मैं करता हूँ डिसेबल और वाईफाई को करता हूँ अनेबल। हम इसके वाईफाई को कनेक्ट करेंगे सबसे पहला, और जो कि मेरा वाईफाई का चिप है टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज का है, जो कि आपको अमेजन पे अढ़ाई सौ तीन सौ रुपए का देखने को मिल जाता है। पर इसके थ्रू आप है ना जैसे कि डे बाय डे यूज करते हो सिक्स सेवन मंथ बाद में उसकी स्पीड भी कम होती रहती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आपका एक्सटेंडर आपके सीपीयू के पास में तो आप इथरनेट केबल के थ्रू ही कनेक्ट कीजिए। ये आपको अभी लाइव डेमो भी पता चल जाएगा। क्रोम को यूज करेंगे या फिर ओपेरा को, इसके अंदर प्राइवेट टैब चल जाते हैं, सेम हम यूज करेंगे नेट स्पीड। इधर मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ जिससे कि आपको प्रॉपरली विजिबल रहे। ये अभी मेरा वाईफाई के थ्रू कनेक्ट हो चुका है। अब ये कौन सा वाईफाई के थ्रू कनेक्ट हुआ वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। I O T one two E X T, जो कि इसके अंदर टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का है, इसके थ्रू ये कनेक्ट हो चुका है सक्सेसफुली। अब मैं इधर आता हूँ सबसे पहला speed test dot net website पे। इसके अंदर ही हम स्पीड टेस्ट करेंगे तो टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़। इधर जैसे कि I O T one two five G वाला जो कि फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला वाईफाई अवेलेबल नहीं है। क्यों नहीं? क्योंकि मेरा जो चिप लगा वो टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ वाले जो वाईफाई रहेगी वही शो करेगा, फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाला नहीं शो करेगा, क्योंकि वो चिप के अंदर फाइव गीगाहर्ट्ज़ की टेक्नोलॉजी है ही नहीं। सो अब आपको पता चल गया रहेगा, चिप पे भी डिपेंड करता है मोस्ट ऑफ द थिंग। तो इसे मैं करता हूँ क्लोज। अब मैं गो पे टैप करता हूँ, जो कि आप देख सकते हो फ्लक्चुएशन काफी ज्यादा है। क्यों? क्योंकि वो वाईफाई चिप के थ्रू आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिलती है सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन एमबीपीएस के अराउंड। तो ये थी मेरी डाउनलोडिंग स्पीड। अभी अपलोडिंग स्पीड भी कैप्चर कर रहा है। सो ये थी जो कि अपलोडिंग स्पीड 15 Mbps, 21 Mbps wifi के थ्रू 2.4 गीगाहर्ट्ज़। अब मैं ये इथरनेट केबल को कनेक्ट कर लेता हूँ, जो कि मैंने सक्सेसफुली कनेक्ट कर लिया। इधर मैं आता हूँ अडेप्टर के अंदर, वाईफाई को डिसेबल करता हूँ, इथरनेट केबल को अनेबल करता हूँ। ऑटोमेटिकली इधर अर्थ का मार्क है वो जो कि कंप्यूटर के मार्क में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब होगा इथरनेट से सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। सेम वेबसाइट यूज करेंगे, नया टैब में ओपन कर लेता हूँ। अब मेरा जो डेटा ट्रांसमिट हो रहा है वो वायर के थ्रू ट्रांसफर हो रहा है और अब आपको डिफरेंट भी पता चल जाएगा। गो पे प्रेस करता हूँ, केबल के थ्रू मुझे डाउनलोडिंग स्पीड देखने को मिली ट्वेंटी नाइन एमबीपीएस की और अपलोडिंग स्पीड मुझे देखने को मिली थर्टी फाइव एमबीपीएस की। इसे आप फिर से टेस्ट करना चाहते हो तो मैं फिर से आपको टेस्ट करके भी शो कर दूंगा। इधर आप देख सकते हो केबल से कनेक्ट है और इधर आप देख सकते हो जैसे कि फिफ्टीन एमबीपीएस डाउनलोडिंग स्पीड और अपलोडिंग स्पीड वाईफाई के थ्रू देखने को मिल रही थी। तो मुझे डबल जो कि देखने को मिली इधर ट्वेंटी वन और फिफ्टीन, तो इधर आप देख सकते हो ट्वेंटी नाइन और थर्टी फाइव। तो इसके लिए मैं सजेस्ट करता हूँ कभी भी इथरनेट केबल के थ्रू यूज करना चाहिए। सो ये तो हो गया। अब नेक्स्ट हम यूज कर लेते हैं सेकंड नंबर एक्सटेंडर को। तो अब यूज कर रही है एन थ्री हंड्रेड वाला थ्री हंड्रेड एमबीपीएस का। टेन से फिफ्टीन सेकंड लेगा इसे सेटअप होने में। ऑटोमेटिकली ये जो कि पावर ऑन हो जाएगा। एक टाइम आपको फर्स्ट टाइम इथर के एप्लीकेशन के थ्रू सेटअप करना पड़ेगा, बाद में फिर जब भी लगाओगे ये चालू हो जाएगा। सो हम नया विंडो के अंदर प्राइवेट टैब को यूज करेंगे। पीछे वाला जो ये है ये तो हमारा ए सी सेवन फिफ्टी का डेटा है। अब ये वाला हमारा जो भी डेटा रहेगा वो इस वाईफाई का रहेगा। सबसे पहला हम इसे वाईफाई के थ्रू कनेक्ट कर लेते हैं। अडेप्टर को पावर ऑन करता हूँ और इस इथरनेट वाले को डिसेबल करता हूँ। तो सबसे पहला हम वाईफाई का टेस्ट करेंगे, वाईफाई की स्पीड कितनी मिलती है इसके थ्रू। तो ये ऑटोमेटिकली जो कि कनेक्ट हो चुका है I O T one two E X T no antenna जो कि इसका नाम था। सेम मैं सर्च करूंगा नेट स्पीड, गो पे टैप कर देता हूँ। टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ और जो कि मैंने अढ़ाई सौ वाली चिप लगा के रखी जो कि ऑलरेडी मैंने बता दी है और आपको इमेज भी बगल में शो होता रहेगा। ऑलमोस्ट आपको सेम स्पीड ही देखने को मिल रही है ए सी सेवन फिफ्टी एमबीपीएस वाले के और इसका टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ का ऑलमोस्ट पूरा का पूरा सेम है। अपलोडिंग के भी देख लेते हैं। सो sixteen M B P S download, fourteen M B P S upload. अब मैं आता हूँ वापस से इधर इथरनेट का अडेप्टर को अनेबल करता हूँ, वाईफाई के अडेप्टर को डिसेबल करता हूँ। अब हम इथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट करेंगे। इधर ऑटोमेटिकली अर्थ के मार्क चेंज होकर जो कि हमारा हो जाएगा कंप्यूटर का मार्क, ये हो चुका है और इंटरनेट से कनेक्ट हो चुका है। इधर मैं आता हूँ फिर से सेम नेट स्पीड को यूज करेंगे, गो पे प्रेस करता हूँ।
से देख सकते हो डबल स्पीड आपको देखने को मिल रही है 29, 28 Mbps, 31 Mbps, काफ़ी अच्छी खासी स्पीड है केबल के थ्रू। अपलोडिंग की स्पीड आपको देखने को मिली 27, 28 Mbps के करीब और मेरा प्लान है जो कि 35 Mbps का। सो, ये वाला था हमारा वाईफाई के थ्रू 15 और 21 Mbps, AC 750 Mbps router के थ्रू और ईथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट किया तो 29 और 45 Mbps देखने को मिला। यहाँ आपको 39 और 31 Mbps देखने को मिला। अब नेक्स्ट हम कनेक्ट कर लेते हैं ये वाला और इसके थ्रू कितनी स्पीड देखने को मिलती है वो भी आपको पता चल जाएगा। सो, इन दोनों को मैंने रिमूव कर दिया है, इन दोनों का स्पीड आपको पता चल गया रहेगा और लास्ट में मैं बता दूंगा तीनों में से कौन सा वाला परचेस करना चाहिए। एक नए प्राइवेट टैब में ही हम टेस्ट करेंगे। सो ये जब भी पावर होने के ऊपर लाइट्स इंडिकेट करेगी, इधर आप देख सकते हो दो लाइट, एक सिग्नल की लाइट, एक पावर की लाइट। एज कंपेयर टू इनके अंदर काफी ज्यादा इंडिकेटर दिए गए, फाइव गीगाहर्ट्ज का, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज का, वाईफाई का, इतने आपको इंडिकेटर इसके अंदर देखने को नहीं मिलते। ये वाला मॉडल जो कि आपको 2013 का मॉडल है, ये वाला मॉडल 2017 का मॉडल है और ये वाला भी अराउंड 2017-18 का मॉडल है। सो इधर मैं जो कि देख लेता हूँ हमारा वाईफाई को अनेबल करता हूँ और इथरनेट को डिसेबल करता हूँ। अब हम आते हैं इधर और चेक कर लेते हैं हमारा I O T E X T antenna, जो कि एंटीना वाला इसका नाम हमने रखा था, तो इसके थ्रू सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुका है। नेट स्पीड सर्च करते सेम वेबसाइट को यूज करेंगे, गो पे टैप करता हूँ। तो स्पीड अराउंड 24 Mbps डाउनलोड और 30 Mbps अपलोड की देखने को मिली। वाईफाई के थ्रू काफी अच्छी खासी स्पीड इसने दी है। अब हम इसे इथरनेट केबल के थ्रू कनेक्ट करके देख लेते हैं। इथरनेट को अनेबल करते हैं, वाईफाई को डिसेबल करते हैं, ऑटोमेटिकली हमारा कनेक्ट हो जाएगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने सेटअप करके रखा हुआ है। तो सक्सेसफुली हमारा कनेक्ट भी हो चुका है। इधर कंप्यूटर का मार्क आ गया है। फिर से आता हूँ मैं इसके टैब के अंदर, सेम हम नेट स्पीड को यूज करेंगे। अब जो हमारे इथरनेट केबल के थ्रू कितना डेटा ट्रांसफर हो रहा है वो शो होएगा। गो पे प्रेस करता हूँ। सो ये देख सकते हो 27 Mbps और 46 Mbps के डाउनलोड और अपलोड स्पीड दी गई। अब तीनों को मैं साइड में रख देता हूँ और कंपेयर कर लेता हूँ कि इसके अंदर कितनी स्पीड देखने को मिलती है। तो सबसे पहले मुझे N three hundred Mbps वाले से देखने को मिली 15 Mbps और 21 Mbps। इसके बाद में इथरनेट केबल के थ्रू मुझे 29 और 35 Mbps की स्पीड देखने को मिली। इसके बाद में मैंने AC seven fifty वाले को कनेक्ट किया था तो इसके अंदर मुझे देखने को मिली 16 और 14 Mbps और इथरनेट केबल के थ्रू मुझे 39 और 94 Mbps देखने को मिली। इसके बाद में मैंने लास्ट में कनेक्ट किया ये डबल एंटीना वाला, तो इसके अंदर मुझे स्पीड देखने को मिली जो कि वाईफाई के थ्रू काफी अच्छी खासी स्पीड देखने को मिली 24 और 30 Mbps। और वही बात कर लेते हैं इथरनेट केबल के थ्रू 27 और 46 Mbps स्पीड देखने को मिली। अब लास्ट क्वेश्चन आता है, अब लास्ट क्वेश्चन आता है तीनों में से कौन सा वाला परचेस करना चाहिए। अब मेरे हिसाब से आपका बजट ज्यादा है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप ये वाले की ओर जा सकते हो। उसके अंदर आपको फाइव गीगाहर्ट्ज की टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है। इन फ्यूचर आप वाईफाई को भी अपडेट करते हो तो आपको एक्सटेंडर के थ्रू आपको और भी अच्छी खासी स्पीड देखने को मिल जाएगी। साथ में आपको लाइट इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है WPS का, और इंडिकेटर जो कि बहुत ही सिंपल दिए गए, five gigahertz, two point four gigahertz, wireless हो गया, इथरनेट के हो गया। और इनकेस आपका बजट कम है तो इन दोनों में से आप है ना जो कि कोई किसकी और भी जा सकते हो, दोनों ऑलमोस्ट सेम वर्क करते हैं। सो ऑलमोस्ट तीनों वाईफाई के बारे में डिटेल में बता दिया, कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ये AC750 वाला मैंने परचेस किया था फोर्टीन हंड्रेड नाइनटी नाइन का। अमेजोन पे इसके डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम है वाईफाई को एटीन हंड्रेड नाइनटी नाइन का सेल कर रहा है, जो Best Seller है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वही बात कर लेते हैं, ये N300 का मैंने परचेस किया था नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का, इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है। और ये TP-Link का मैंने N300 का सेम, दोनों का नाम ऑलमोस्ट सेम है, डिजाइन से डिजाइन डिफरेंट बनाई गई है। वन थाउजेंड नाइनटी नाइन का ये परचेस किया था, इसके भी डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, जो Best Seller है उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो आप आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.